नमस्कार दोस्तों सबस्क्राइब कीजिए गुरु जी इस्टेडि पॉयंट को और पाइए सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप लोगों का गुरु जी इस्टेडि पॉयंट में जैसा कि आप लोग जानते हैं पिछली दो क्लासों में हम लोगों ने रस पड़े हैं तो आईए आज देखते हैं रसों पर आधारित कुछ महत पूर्ण प्रस्ण जो कि प्रत्योगी परक्षाओं में बार बार पूछे गए हैं इन प्रस्णों पर आप विश्यस ध्यान जीएगा इनी प्रस्णों में से कोई प्रस्ण अगली प्रक्षा में भी आ सकता है बहुत महत पूर्ण प्रस्ण है सब प्रस्ण मैंने नहीं लिखे हैं जो बार बार रिपीट हुए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट के विश्चन्स हैं वही मैं आप लोगों के लिए लेकर आ आउंगा तो दोस्तों रस जिद्दांत के जो आधि प्रवर्तक हैं वह हैं भरत मुनी भरत मुनी से और प्रस्ण यह भी निकलते हैं कि भरत मुनी ने रसों की संख्या को कितना माना है तो वह मैं आपको पहले करवा चुका हूं वह हो जाएगी आठ तो आईए अब देखत अगले प्रस्ण सब को पता है कि सांतरस को नॉमा रस कहा जाता है मैंने पहली वीडियो से आप दोगों को बताया है लेकिन ठीक है कि प्रते इस्थापना किसे ने की थी यह प्रस्ण और आने लगा है प्रिक्षाव में तो आईए देखते है तो दोस्तों सांत रसकी प्रतियस्थाबना उद्ध भट जीने की थी आए देखते हैं तीसरा प्रसन देखिये आप सभी को पता है कि स्रेंगार रसको। रसराज कहा जाता है मैं बता चुका हूँ पहली वीडियो में लेकिन सिरंगार रसको रसराज कहा किसने यह प्रसना आता है अब तो बताईए आप लोगों को पता हो तो कमेंट कीजिए तो दोस्तों सिरंगार रसको रसराज कहा है भोज राज जी ने आईए देखते हैं चौता क्विश्चन काबि सास्त के अनुसार रसों की संख्या कितनी है बताईए आप लोगों को पता हो तो कमेंट कीजिए तो दोस्तों काबि सास्त की अनुसार रसों की संख्या हो जाएगी आपकी नो और अब बढ़ते हैं अगले दो प्रस्णों की तरफ जिसने मैं एक साथ लेने वाला हूँ रस तरंगणी की रचना किसने की है और अगला है कि रस मंजरी की रचना किसने की है तो दोनों के लेखक एक ही हैं आप लोगों को पता हो तो आप लोग बताएं रस तरंगणी और रस मंजरी के लेकक हैं भानुदत्त जी चलिए देखते हैं अगला प्रश्ण छल नामक 34 संचारी भाव किस आचारे ने माना है देखिए आप सभी को बता चुका हूँ कि संचारी भाव की संख्या 33 होती है लेकिन एक 34 संचारी भाव का आचारे ने और माना है जो कि है चल तो उन आचारे का नाम बताना है आप लोगों को तो दोस्तों ये आचारे हो जाएंगे आपके देव कभी जी और अब ये प्रस्ण जो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ ये बहुत हवार परिक्षाओं में आ चुका प्रस्ण है बहुत ही मैत्वपूर्ण प्रस्ण है कभी बिहारी किस रस्ट के कभी है सभी को पता होगा कमेंट कीजिए तो दोस्तों कभी बिहारी जी स्रिंगार रस्ट के कभी है प्रियम की कवताई लिखते हैं तो आईए ये तो हो गए आठ प्रसन अब अगले और प्रसन देखते हैं और उम्मीद करता हूँ आप लोग लिख जरूर रहे होंगे इन प्रसनों को साथी साथ लिखते चलिए साथी साथ याद करते चलिए बहुत महतों प्रसन है अब आई देखते हैं अगला प्रसन तो दोस्तों अगला प्रसन नमा प्रसन जो है वह है कि अदवद रस्का इस्थाई भाव क्या है इस्थाई भाव मैंने आपको 9 करवा दिये हैं उम्मीद करता हूँ आप लोगोंने याद भी कर लिये होंगे तो आप लोग जल्दी से गमेंट कीजिए अदबुदरस का इस्थाई भाव क्या है तो दोस्तों अदबुदरस का इस्थाई भाव हो जाएगा बिश्मय बहुत ही महत्त पूर्ण प्रस्म है ये कभी कभी पूँच लेता है बिश्मय किस रस का इस्थाई भाव है तो अदबुदरस हो जाएगा इंपोर्टेंट क्विश्चन है द्यान रखिएगा और अब देखते हैं अगला प्रश्न जो की हैसान तरस का इस्थाई भाव क्या है मैंने दो बताय थे इसके इस्थाई भाव आपको दोनों पता होंगे कमेंट किए जल्दी से फिर मैं बताता हूँ आपको दोस्तों शान तरस के जो इस्थाई भाव हो जाएगे वह आपके निर्वेद और शम है दोनों याद रखिएगा कोई भी परक्षा में आ सकता है निर्वेद जादा पूँचते हैं याद रखिएगा अगला जो रस दिया गया है आपका वो है अत्ति मलीन ब्रिशभान कुमारी इस पंक्ति में आप लोगों को रस बताना है कौन सा है तो अत्ति मलीन ब्रिशभान कुमारी बहुत वार परक्षा में आयोगा प्रसन है इसमें बताइए कौन सा रस है जल्दी से तो दोस्तों इस रकाबे में आपका हो जाएगा बियोग सरंगार रस अत्वा विप्रलंब सरंगार रस बियोग सरंगार रस को ही विप्रलंब सरंगार रस भी कहते है कभी कभी परक्षा में बियोग ना देकर विप्रलंब सरंगार रस लिख देता है तो आप लोग कनफ्यूज मत होईएगा एक ही हैं दोनों और अब देखते हैं अगला प्रशन टा ठा डा डा किस का विगुड से संबंदित है ये मैंने गुड के दो प्रस्ण आपको लगातार दिये है परिक्षा की दश्ट से महत्पूर है तो जिसे पता हूँ वो कमेंट कीजिए फिर मैं बताता हूँ आप लोगों को तो दोस्तों ये हो जाएगा आपका ओजगुड और अब देखते हैं अगला प्रस्ण माधुर्री गुड किस रस्ट से संबंदित है तो माधुर्री गुड आपको पता हूँ तो बताईए फिर मैं बताता हूँ माधुर्री गुड किस रस्ट से संबंदित है तो दोस्तों माधुर रिगुड आपका जो है वह श्रंगार रस्ते संबंदित है और अब देखते हैं आगे एक पंक्ति दी गई है बाक्यम रशात्मक काब्यम यह है पंक्ति किश्के दौरा कही गई है यह है आपको बताना है तो दोस्तों बाक्यम रशात्मक काब्यम यह पंक्ति जो है वह विश्वनाज जी ने कही है और अब देखते हैं अगला प्रशन जो कि है अमर्श क्या है जैसा कि आप सभी को पता है कि अमर्श जो है वह एक संचारी भाव है और अमर्श क्रोध का परियावाची भी है तो दो दोस्तों अमर्ष आपका संचारी भाव हो जाएगा और अमर्ष जो है वो करोध का ही एक छोटा रूप है जो कि आकर तुरंथ चला जाता है और क्रोध आपका एक इस्थाई भाव है तो अब देखते हैं अगला प्रशन जो कि है विवत्सरस का इस्थाई भाव बताना है आप सभी को पता होगा कि जुगुपसा होता है और जुगुपसा का आर्थ होता है घ्रडा तो उमीद करता हूँ ये सारे प्रसंद भी आप लोगों ने कौपी में लिख लिए होंगे और साथ ही साध्याद करते चलिएगा अब आए देखते हैं अंगले कुछ और क्या है आप लोग बताईए आप लोगों को पता हो तो नहीं तो मैं बताता हूँ भी तो दोस्तों इसका आर्थ हो जाएगा अभिव्यक्ति आए बढ़ते हैं अगले प्रशन की तरफ जो कि है भारत मुनी के अनशार भावों की कुल संख्या कितनी होती है तो ये आपकी हो लेखक हो जाएंगे पंडित राज जगन्नाथ जी आए बढ़ते हैं अगले प्रशन की तरफ जो कि है श्रंगार रस के देवता किजे कहा जाता है तो आप लोग कमेंट कीजिए तो रस के श्रंगार रस के देवता हो जाएंगे प्रभू स्री क्रिशन जी और यहीं पर एक प्रस नौर आता है कि करोड रस के देवता कौन है तो वहे आपके हो जाएंगे यमराज जी तो बढ़ते हैं अगले प्रशन की तरफ कौश की ब्रत्ति का संबंद किसे से है ये आप लोगों को मैं अभी बताता हूँ कमेंट कीजिए अगर आप लोगों को पता हो तो दोस्तों कौश की व्रत्ति का संबंद स्रंगार रस्य हो जाएगा बढ़ते हैं अगले प्रशन की तरफ रस मीमांसा के लेखक कौन है तो यहें आपके हो जाएंगे आचारे रामचंदर शुकली जी बढ़ते हैं अगले प्रशन की तरफ हिर्दय की मुक्ता वश्ता को रशादस किसने कहा है तो यहें आप के हो जाएंगे राम चंदर शुकल जी अब बढ़ते हैं अगले प्रशन की तरफ बास्त सली रस को दस्मा रस किसने कहा है तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका बिश्वनात जी अब देखते हैं अंतिम प्रशनाज की वीडियो का और यह है कि इस थाई भाव को उद्दीब्द करने वाली जो परिश्टितियां होती हैं उन्हीं हम लोग क्या कहते हैं तो इन्हें हम लोग कहेंगे बिभाव तो यह रहे एक कुछ 25 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रसन जो परिख्षा की दरश्टि से बहुत महत्वपूर्ण हैं इन्हें आप लोग अपने नोट्स में लिख लीजिएगा और साथी साथ याद भी कर लीजिएगा इन प्रसनों म इसे ही आपको अगली प्रिक्षा में कुछ प्रसन मिल सकते हैं यूपी टैट वाले बिश्याश कर इन प्रसनों पर ध्यान दें क्योंकि ये प्रिक्षा की सिक्षक वर्ती की दरश्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रसन में लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए उम्म मैं आपको वह चीश सब्वारा से समझा दूँगा तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे की ऐसी ही मज़ेदार वीडियो में आप लोगों के लिए और भी लाता रहूं तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में रस आपके यहां से समा अगली वीडियो में कुछ नया टापिक लेकर आऊंगा आप लोगों के लिए तब तक के लिए नहीं बाद